हेलो दोस्तों, गुड आफ्टरनून और स्वागत है आपका न्यूज़ एनालिसिस के वीडियो में, जिसमें हम लोग हिंदू के सारे Articles को देखते हैं जो इंपॉर्टेंट वाले होते हैं और कुछ एक कभी-कभी Indian Express के भी Articles रहते हैं। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। एडिटोरियल वाला वीडियो जो है वो ऑलरेडी डल गया है, तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देख लीजिएगा। और चूँकि मैंने आपको बताया हुआ है कि ऑल्टरनेट डेज में जो है वो क्वेश्चन रहेगा, तो आज इसीलिए क्वेश्चन नहीं है, कल आपको ऑलरेडी क्वेश्चन दे दिया गया है, तो जिन लोगों ने लिख लिया होगा उसका आंसर, उनका आंसर तो ऑब्वियसली इवेलुएट हो जाएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं कोट के लिए thank you बोलना चाहता हूँ स्वाति को, thank you so much Swati. और बाकी लोगों से रिक्वेस्ट है प्लीज़ आप लोग भी कोट भेजते रहिए। तो कोट है हमारा, be strong be different be you. तो बहुत ही सिंपल सा सरल सा कोट है। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आप खुद के जो वर्जन हो आप बेस्ट वर्जन हो और आपको इसी बेस्ट वर्जन को और भी बेटर करना है। तो इसलिए be strong be different and be you. अपने आप को जैसा है आप वैसे ही रहिए और मेहनत करते रहिए और अपने में सुधार लाते रहिए, ठीक है। तो चलिए, बहुत ही अच्छा सा कोट था। अब आगे बढ़ते हैं और आर्टिकल का डिस्कशन शुरू करते हैं। तो जो हमारा सबसे पहला आर्टिकल है यह थोड़ा इंपॉर्टेंट है। आप देख सकते हैं कि जियो ने ऑफर किया है 5G take और यह जो ऑफर किया है यह गूगल को किया गया है, जिसके थ्रू चीप स्मार्टफोन को एक तरह से डेवलप किया जाएगा। अब इस यह जो पर्टिकुलर एक्विजिशन हो रहा है इसमें हुआ क्या है कि गूगल ने 7.7% जो स्टेक है वो जियो प्लेटफॉर्म में एक्वायर किया है at the price of 33,737 crore. तो आप पहला आप एक्विजिशन देख लिया। अभी हाल फिलहाल में ही हम लोगों ने पढ़ा था कि गूगल जो है वो इंडिया में 10 बिलियन डॉलर्स का जो है वो फंड एक तरह से अलोकेट करने वाला है, इन्वेस्ट करने वाला है। तो आप देख सकते हैं ये एक तरह का उनका स्टार्ट हो गया यहाँ पे। और टोटल अगर 10 बिलियन डॉलर्स अगर आप देखिएगा तो 75,000 करोड़ के आसपास होता है। अब आगे यहाँ देख सकते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्रीज़ ने बोला है यहाँ पे कि भाई 5G technology जो उन्होंने इंडिजिनसली डेवलप किया है उसको यहाँ पे वो देने वाले हैं गूगल को, और वही है कि गूगल फिर इस्तेमाल करेगा इसको डिफरेंट चीज़ों के लिए। साथ के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पे कि जो भी 2G feature phones use करते हैं उनको यहाँ पे आगे बढ़ाकर उनको स्मार्टफोन हाथ में देने के लिए यहाँ गूगल और जियो जो है वो पार्टनरशिप बना रहे हैं। और हो सकता है कि आगे चल के एक एंट्री लेवल का 4G या फिर इवन 5G का स्मार्टफोन जो है जिस पे एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम रहने वाला वो आगे चल के लॉन्च हो जाएगा। अब आगे यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे made in India 5G solution जो दिया जा रहा है, जैसे ही स्पेक्ट्रम मिल जाएगा तो यहाँ पे इसका डिप्लॉयमेंट जो है नेक्स्ट ईयर से स्टार्ट हो जाएगा। साथ के साथ आप ये भी जानते हैं कि जियो जो है मतलब यहाँ अगर आप सिचुएशन देखिएगा तो काफ़ी अच्छा खासा एक्सपैंड कर चुका है 4G network, तो इसलिए उनको बहुत ही ज़्यादा ईजी होगा अपग्रेड करना 4G से 5G की तरफ। अब आगे यहाँ पे इन्होंने देख बताया है कि जियो बाद में ये भी प्लान कर रहा है कि जो भी 5G solution है वो अदर टेलीकॉम ऑपरेटर्स को ग्लोबली देगा, और वही है कि फिर ऑब्वियसली यहाँ पे एक्सपोर्ट होगा तो इंडिया को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा और काफ़ी सारा इन्वेस्टमेंट भी आएगा। इसके अलावा आप यहाँ ये भी चीज़ देख सकते हैं कि यह जो जॉइंट कोलैबोरेशन है ये गूगल के चीफ ने यह बोला है कि ऑब्वियसली ये hundreds of millions of Indians को एक तरह से डायरेक्ट यहाँ पे उनको स्मार्टफोन से कनेक्टिविटी देगा और साथ के साथ एक इम्प्रूव्ड मोबाइल एक्सपीरियंस भी देगा। तो ये काफ़ी अच्छा खासा न्यूज़ है। आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है India and European Union push trade talks, और यहाँ पे ईयू लीडरशिप ने वॉइस कंसर्न किया है ओवर जे एंड के। तो जे एंड के के ऊपर में ऑलरेडी हम लोग जानते हैं कि जब से भी, अ, यूरोप के कोई भी लीडर आते हैं या फिर वहाँ के कोई भी रिप्रेजेंटेटिव आते हैं तो जे एंड के के ऊपर में ज़रूर क्वेश्चन कुछ ना कुछ उठाते हैं। पर अभी अगर आप देखिएगा तो इंडिया का काफ़ी सारा यहाँ पे इन्वॉल्वमेंट है और बहुत सारा टास्क भी है और देख सकते हैं कि हो सकता है इकोनॉमी को काफ़ी अच्छा खासा बूस्ट मिले, क्योंकि ये एक तरह का म्यूचुअल बेनिफिट वाला रिलेशनशिप होने वाला है। तो यहाँ पे वही है कि इंडिया और यूरोपियन यूनियन का यहाँ पे जो एक तरह का फ्रेमवर्क की तरफ काम कर रहे हैं, कमिटेड हो रहे हैं, और वो कोशिश करेंगे कि स्ट्रैटेजिक कोऑपरेशन की तरफ जाएं अंटिल 2025। और साथ के साथ उन्होंने वो किया है कि वो कोऑपरेट करेंगे on response of Covid nineteen pandemic जो है उससे रिलेटेड, और साथ के साथ जो यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल है उसमें भी हम लोग जानते हैं कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में as a non permanent member India जो है ऑलरेडी इलेक्ट हो चुका है। इसके बाद हम लोग ऑलरेडी, अ, जो आप देख रहे होंगे एडिटोरियल में हम लोगों ने कवर किया है कि इंडिया और यूरोपियन यूनियन जो है वो फ्री ट्रेड एग्रीमेंट पे बात करने वाले हैं। तो इसी के लिए यहाँ पे एक नई इनिशिएटिव चालू की जा रही है जिससे फ्री ट्रेड एग्रीमेंट के ऊपर में जो कि 2013 से सस्पेंडेड है उसके ऊपर हाई लेवल डायलॉग हो और बातचीत हो। तो यह जो हाई लेवल डायलॉग है यह कॉमर्स मिनिस्टर्स के बीच में होने वाला है। तो इंडिया के कॉमर्स मिनिस्टर हैं पीयूष गोयल और ईयू के जो ट्रेड कमिश्नर है वो है फिल होगन। तो इन लोगों के, के बीच में बातचीत होगी और बिटिया के बारे में बात होगी, ठीक है। तो इसको आप याद रखिएगा, बिटिया अगर बहुत इजीली याद रहेगा आपको। बिटिया आखिर क्या है, तो bilateral trade and investment agreement, ठीक है। बिटिया कैसे हो गया, B T I A, बिटिया, ठीक है, मेरे ख्याल से अब याद रहेगा आपको। अब आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं India and EU are natural partners, ऐसा वहाँ के जो, अ, मतलब, अ, ब-, हमारे ही प्र-, प्रधानमंत्री ने बोला है। और साथ में यह भी बताया है कि यह जो पार्टनरशिप है यह ग्लोबल पीस और स्टेबिलिटी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और साथ के साथ वही है कि जो सिचुएशन अभी एक तरह से क्रिएट हुआ हुआ है उसमें भी यहाँ पे एक कॉपरेशन जो है वो काफ़ी आगे तक जाएगा। इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो वहाँ के जो ऑफिशियल्स हैं उन्होंने जो चाइना के साथ स्टैंड ऑफ हुआ उसके ऊपर बातचीत की, फिर ईरान और उनके साथ जो रिलेटेड कंसर्न्स है उसके ऊपर बातचीत की, फिर पाकिस्तान के साथ क्रॉस बॉर्डर जो टेररिज्म का इशू है उसके ऊपर बात की, और फिर फाइनली जम्मू एंड कश्मीर और जो सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल एक्ट आई है उन दोनों से रिलेटेड कंसर्न्स भी रेज किया। तो ये काफ़ी डिटेल था, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है कि government not for urgent defence procurements और आर्म्ड फोर्सेस को एक तरह से इमरजेंसी पावर भी दिया गया है। तो ऐसा ही सिमिलर यहाँ पे सिचुएशन जब बालाकोट एयर स्ट्राइक हुआ था फरवरी 2019 में तो भी दिया गया था। और आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफेंस मिनिस्टर ने बहुत सारे इमरजेंसी पावर दिया है जिससे आर्म्ड फोर्सेस जो है वो वेपन सिस्टम को प्रोक्योर कर सकता है at the cost of 300 crore, और वही है कि अर्जेंट बेसिस पे दिया गया है। अब वही यहाँ पे एक चीज़ नोटिस कर सकते हैं कि यह जो मतलब दिया गया है क्लियरेंसेज, यह एक तरह से कट शॉर्ट करना है जो भी प्रोक्योरमेंट साइकिल है उसके लिए, ताकि जो भी वेपन्स हैं वो जल्दी से जल्दी मिल पाए। अब यह जो डिसीजन है यह कहाँ पे लिया गया, तो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल डीएसी के मीटिंग में लिया गया, और इसके चेयर कौन होते हैं, तो डिफेंस मिनिस्टर होते हैं, और प्रेजेंट कौन है, तो राजनाथ सिंह। तो इनको ध्या-, इसको ध्यान में रखिएगा।
आगे यहाँ पे बढ़ते हैं कि आर्मी ने ऑलरेडी यहाँ पे डिसीजन ले लिया है कि वह एक तरह से रिपीट करेंगे ऑर्डर को 72,400 S I G seven one six assault rifles का, जो कि हम जानते हैं कि यूएस से है। और इसके अलावा यहाँ पे Spike anti tank guided missile को भी मंगवाने वाले हैं, कहाँ से, तो इसराइल से। तो ये भी ध्यान में रखिएगा कौन सा कहाँ का है, तो ये कभी-कभी वन डे एग्जामिनेशन में क्वेश्चन बन जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो है Modi exhorts youth to skill, reskill and upskill. तो ये काफ़ी अच्छा खासा न्यूज़ है, इसको थोड़ा डिटेल में देखेंगे हम लोग। तो पीएम ने यहाँ पे बेसिकली बातचीत की है कि जो यह एक तरह का अभी ओकेजन था, हम लोग जानते हैं कि यहाँ पे वर्ल्ड यूथ डे था, ठीक है, वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे था। तो इसके उपलक्ष्य में यहाँ पे इन्होंने बातचीत की और इन्होंने साइट किया कि जो अभी प्रेजेंट सिनेरियो आप देख रहे हैं कि मार्केट कंडीशन जो है वो काफ़ी धीरे धीरे बदल रहा है और कोविड नाइन्टीन का जो इम्पैक्ट है ये काफ़ी ज़्यादा विजिबल हो गया हुआ है। तो इसीलिए इनका कहना है कि यह जो चेंजिंग बिजनेस इन्वायरमेंट है और मार्केट कंडीशन है, जिसको हम लोग जानते हैं कि कोविड नाइन्टीन क्राइसिस के द्वारा इम्पैक्ट पड़ा हुआ है, इसी के ज़रूरत के हिसाब से यहाँ पे स्किल, रीस्किल और अपस्किल करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अब जैसे फॉर एग्जांपल मैक्सिमम लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं, तो इससे रिलेटेड अगर आप देखिएगा तो आईटी इनेबल जितने भी डिवाइसेज हैं उससे रिलेटेड जो भी स्किल है वो सब चीज़ें आने आना चाहिए लोगों को, जिससे वर्क फ्रॉम होम में भी अगर ज़रूरत पड़े तो लोग काम कर सकें। इसके अलावा यह जो मतलब यह इन्होंने जो स्पीच दिया है यह इस ओकेजन पे था कि फिफ्थ यहाँ पे एनिवर्सरी था स्किल इंडिया मिशन का भी और साथ के साथ वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे भी था, तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ आ गई। इसके अलावा आप आगे देख सकते हैं कि इनका कहना है कि एग्जैक्टली पाँच साल पहले इन्होंने एक वास्ट इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने की कोशिश की थी स्किलिंग के लिए, रीस्किलिंग के लिए और अपस्किलिंग के लिए, और साथ के साथ ये अपॉर्चुनिटीज़ को भी इन्हांस करना चाहते थे जिससे एम्प्लॉयमेंट एक्सेसिबिलिटी बढ़े, चाहे वो लोकली हो या ग्लोबली हो। इसके बाद इन्होंने यहाँ पे कौशल केंद्राज के बारे में भी बताया है और यहाँ पे अगर आप नोटिस करिएगा तो एक पोर्टल को भी लॉन्च हुआ जो कि आप देख सकते हैं जो भी स्किल्ड एम्प्लॉयज़ हैं और एम्प्लॉयर्स हैं उनको मैप करने का काम करेगा और साथ के साथ स्किल्ड वर्कर्स जिसमें माइग्रेंट वर्कर्स हैं जो एक तरह से अपना काम छोड़कर वापस से विलेजेस को लौटे हैं उनको भी जॉब एक्सेसिबिलिटी प्रोवाइड करेगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। आगे देख सकते हैं यहाँ पे स्किल के बारे में इन्होंने कुछ एक चीज़ें बताई हैं। तो स्किल के बारे में जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वह है कि स्किल जो है एक तरह का गिफ्ट होता है जो हम खुद को देते हैं और यह जैसे जैसे हम एक्सपीरियंस होते जाते हैं वैसे वैसे इसकी जो वैल्यू भी है और ये जो ग्रो करता है यह एक तरह से आगे को बढ़ते जाता है। अब आगे यहाँ पे आप देख सकते हैं कि स्किल क्या है, तो स्किल सेल्फ रिलायंस भी क्रिएट करता है और ऐसा नहीं है कि यह एक पर्सन को सिर्फ एम्प्लॉयबल बनाता है, यह एम्प्लॉयबल ही नहीं सेल्फ एम्प्लॉयबल भी बनाता है। इसके अलावा यहाँ पे इन्होंने नेचुरल इंक्लिनेशन दिखाया है कि अगर हमारा नेचुरल इंक्लिनेशन होता है न्यू स्किल्स के तरफ में तो हम एक नई एनर्जी और इंकरेजमेंट के साथ लाइफ में आगे बढ़ते हैं। फिर यहाँ पे इन्होंने नॉलेज और स्किल के बीच में बहुत ही अच्छा सा यहाँ पे इन्होंने डिफरेंस बताया है कि नॉलेज आपको यह होता है कि आपको पता चलता है कि साइकिल किस तरह से काम करता है या किस तरह से चलता है, पर अगर आप स्किल देखिएगा तो स्किल होता है कि आप साइकिल को मतलब चला पा रहे हैं या नहीं, दैट इज़ स्किल. तो ये बहुत अच्छा खासा आप एग्जाम्पल है, इवन आप अगर मेन्स का आंसर आता है तो उसमें कोट भी कर सकते हैं।
अब आगे देखते हैं तो यहाँ पे वही बोला है इन्होंने कि अभी जो अगर देखिएगा सिचुएशन तो हमें ज़रूरत है कि हमारा जो पोटेंशियल है उसको कैपिटलाइज करने की ज़रूरत है उसके ऊपर, और साथ के साथ स्किल और जो स्किलिंग अपॉर्चुनिटीज़ है उसको और भी सुधार करने की ज़रूरत है, जिससे हम लोग एक तरह से जो ग्लोबल डिमांड है उसमें हम लोग स्किल्ड मैन, मैन पावर को प्रोवाइड कर सकें। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ था। आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट न्यूज़ जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बिल्कुल गौर से सुनिएगा क्योंकि यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट डेटा आ जाता है और वन डे एग्जामिनेशन में इसी तरह के डेटा को कभी-कभी क्वेश्चन के फॉर्म में पूछ भी दिया जाता है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि India's population may peak by 2047, ठीक है, तो 2047 आप याद रखिएगा। और यह जो आप देख रहे हैं यह किन्होंने बताया है स्टडी, तो लैंसेट के स्टडी से पता चला है। इन्होंने ये भी बोला है कि कंट्री का जो नंबर है यह हो सकता है कि टॉप एक बिलियन में ना पहुंचे by the turn of century, मतलब 2100 तक हो सकता है कि हम एक बिलियन से कम हो जाएं, तो ये भी बोला है इन्होंने। आगे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो प्रोजेक्शन है यह लैंसेट के द्वारा दिया गया है, ऑनलाइन एक एडिशन था उसमें, और वही बताया इन्होंने कि सेंचुरी के एंड तक हो सकता है कि हम लोग जो बिलियन वाला टैग है उसको लूज़ कर दें। और इंडिया की पॉपुलेशन जो है वो 2047 में, दैट इज़ 2047 में पीक करेगी और 1.61 बिलियन हो जाएगा। फिर उसके बाद डिक्लाइन देखा जाएगा और ये 2100 तक 1.03 बिलियन हो जाएगा। अगर जो भी United Nation sustainable goal development targets है उसको अगर हम लोग फुलफिल करते हैं तो ये ऑब्वियसली और भी कम होगा और पॉपुलेशन में डिक्लाइन जो है 929 मिलियन हो जाएगा। तो ऑब्वियसली हम लोग एक बिलियन के नीचे आ जाएंगे। फिर आगे यहाँ पे बात आती है कि आखिर ये जो अनएक्सपेक्टेड एक तरह का पॉपुलेशन डिक्लाइन है ये क्यों आ रहा है, तो इनका ये कहना है कि 2046 तक, ठीक है, 2046 के स्टार्ट तक अगर आप देखिएगा तो उस टाइम पे, उस टाइम के अकॉर्डिंग अगर जो अभी प्रेजेंट सिनेरियो हम देख रहे हैं 2019 का असेसमेंट, तो उसके बेसिस पे हो सकता है कि इंडिया का जो पॉपुलेशन है वो सेटल करे 1.4 बिलियन पर, पर यहाँ पे ऊपर नीचे भी हो सकता है। अब यहाँ पे बात आती है कि यह जो शार्प डिक्लाइन है या रिडक्शन है यह क्यों होगा, ठीक है, तो यहाँ पे इनका यही है कि अजम्पशन कि आगे चल के हो सकता है कि जितने भी वुमेन है ग्लोबली वो उनके पास और भी ज़्यादा हायर एक्सेस हो जाएगा कॉन्ट्रासेप्टिव्स और एजुकेशन का भी। तो ऑब्वियसली उनकी फर्टिल जो टोटल फर्टिलिटी रेट है, जो कि एक मेट्रिक होता है कि ऑन एन एवरेज कितने चिल्ड्रंस जो है एक वुमेन अपने रिप्रोडक्टिव साइकिल में एक तरह से पैदा कर सकती हैं, तो उसी चीज़ के बारे में यहाँ कहा गया है कि अभी अगर आप देखिएगा तो ये हो सकता है कि लोअर देन 2.1% हो जाए, ठीक है, प्रेजेंट सिनेरियो से। तो ऑब्वियसली इससे होगा क्या कि कंट्री का पॉपुलेशन जो है वो डिक्लाइन हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको थोड़ा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो याद रखना है यहाँ पे सीक्वेंस, ठीक है, तो सीक्वेंस को आप ज़रूर में ध्यान में रखिएगा। तो सबसे पहली चीज़ आप देख सकते हैं कि इंडिया जो है हो सकता है India will however remain the most populous country, और उसके अलावा पांच जो लार्जेस्ट कंट्री जो 2021 में होने वाले हैं वो देख सकते हैं यहाँ पे कि ये प्रोजेक्शन के बेसिस पे कि सबसे ऊपर होगा इंडिया, फिर आएगा नाइजीरिया, फिर आएगा चाइना, फिर आएगा यूएस, फिर आएगा पाकिस्तान, ठीक है, तो आप देख सकते हैं। और इसके अलावा यहाँ पे बताया जा रहा है कि नाइजीरिया जो है इसका फॉरकास्ट के हिसाब से कि कंटिन्यूड पॉपुलेशन ग्रोथ देखा जाएगा 2100 तक, और यहाँ पे एक्सपेक्टेशन ये भी किया जा रहा है कि यह सेकंड मोस्ट पॉपुलस कंट्री भी बन जाए, तो ये याद रखिएगा।
अब आप मुझे, हम लोगों ने टोटल फर्टिलिटी रेट देख लिया है, तो अब आप मुझे कुछ एक चीज़ें कमेंट सेक्शन में बताइए। जैसे हम लोग एम एम आर बोलते हैं, ठीक है, मैटरनिटी मोर्टेलिटी रेट, तो इसके डेफिनेशन को आप कमेंट सेक्शन में लिखिए और साथ के साथ यहाँ पे जो इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट है I am R, उसके बारे में भी लिखिए कि उसका कैलकुलेशन कैसे होता है और डेफिनेशन लिखिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो हमारा कि fight against hunger disrupted by slow down. तो यहाँ पे इन्होंने बताया है कि एक मतलब रिपोर्ट के बेसिस पे ही बताया जा रहा है ये, और वो रिपोर्ट का नाम आप देख सकते हैं कि state of food security and nutrition in world, ठीक है, सोफी रिपोर्ट इसको बोल सकते हैं, 2020 के बेसिस पे कहा गया है। अब यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि जो फूड सिक्योरिटी रिपोर्ट है कि वर्ल्ड जो है अभी सही ट्रैक पे नहीं चल रहा है, और जो जीरो हंगर का हम लोगों ने बात किया था तो जो हम लोग के एसडीजी में आता है, तो वो 2030 तक हो सकता है कि हम लोग उसको मीट ना कर पाएँ, ठीक है। अब यहाँ पे इसके थोड़े डिटेल्स को देख लेते हैं। तो आप डिटेल्स को कवर करते हैं तो आप डिटेल्स में यहाँ देख सकते हैं कि बताया जा रहा है कि 8.3 करोड़ से लेके 13 करोड़ के तक बोला जा रहा है कि ग्लोबली इतने सारे लोग जो हैं इस साल हंग्री रहने वाले हैं, ठीक है। और यह इकोनॉमिक रिसेशन के कारण ही हुआ है जो कि ट्रिगर किया गया है कोविड नाइन्टीन के द्वारा, और यह रिपोर्ट हम लोग ने देख लिया कि सोफी रिपोर्ट है। अब आगे देख सकते हैं यहाँ पे कि ऐसा कहा जा रहा है एस्टिमेट कि टिल मार्च 2020 यहाँ पे 69 करोड़ पीपल जो थे वो हंग्री थे, और यह एक तरह से 2018 के बेसिस पे अगर आप नोटिस करोगे तो 1 करोड़ ऊपर है। अब सोफी रिपोर्ट जो है यह हाल फिलहाल में ही रिलीज़ किया गया है, और हम लोग जानते हैं कि यह ऑन the side lines है high high level political forum on sustainable development, जो कि ट्रैक करता है कि नेशंस में जो प्रोग्रेस है वो किस तरह से हो रहा है S D G two thirty के हिसाब से, ठीक है, 2030 के हिसाब से। अब यह जो रिपोर्ट है इसका अगर आप देखिएगा तो इसको प्रोड्यूस करने वाले जो जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनको आपको नाम ध्यान में रखना है। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे it is produced jointly by food and agricultural organisation of United Nations, that is F A O. इसके अलावा international fund for agricultural development I F A D A, United Nations Children's Funds UNICEF, इसके अलावा the United Nations World Food Programme W F P, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि world health organisation W H O के द्वारा भी है, ठीक है। और इसका जो फर्स्ट एडिशन आया था सोफी रिपोर्ट का, यह 2017 में आया था। तो prelims पर्सपेक्टिव से इसको यह जो स्टेटमेंट है बिल्कुल ध्यान से याद रखिएगा। अब यहाँ पे ये भी बोला गया है कि इस रिपोर्ट में अंडरलाइन किया गया है कि अगर हंगर जो है वो मतलब देखेगा तो कंटिन्यूअस या राइज देखा गया है 2014 से ही। इसके अलावा अगर आप ग्लोबल प्रेवलेंस दे, प्रेवलेंस देखिएगा अंडर न्यूट्रिशमेंट का, तो अंडर न्यूट्रिशमेंट का जो जो है ये काफ़ी ज़्यादा है, और ओवरऑल जो यहाँ पे परसेंटेज है हंग्री पीपल का वो 8.9% कहा जा रहा है। ए, अब यहाँ पे थोड़ा आपको यहाँ पे फिर से आपको एक सीक्वेंस याद रखने की ज़रूरत है कि अगर एशिया देखिएगा तो एशिया जो है greatest number of under nourishment पाया जाता है 38 करोड़ के आसपास। सेकंड नंबर पे आता है अफ्रीका जो कि 25 करोड़ है। उसके अलावा आप देख सकते हैं लैटिन अमेरिका एंड कैरेबियन आता है थर्ड नंबर पे 4.8 करोड़ के आसपास, ठीक है। तो ये भी आपको याद रखने की ज़रूरत है।
अब यहाँ पे जो रिपोर्ट हाईलाइट करता है वो बोलता है कि एक एक हेल्दी डाइट के लिए जो कॉस्ट लगता है वह है वन फोर्टी थ्री रुपीज़, जो कि आप देख सकते हैं one point nine zero dollars per day होता है, और यही इंटरनेशनल पॉवर्टी थ्रेशोल्ड है, तो इसको ध्यान में रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब नंबर ऑफ पीपल अगर आप देखिएगा ग्लोबली जो कि हेल्दी डाइट को अफोर्ड नहीं कर सकते, तो उनका टोटल नंबर जो है वो 300 करोड़ पीपल हैं, ठीक है। तो आप नंबर देख सकते हो कितना ज़्यादा है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं और more than the combined population of China and India, तो चाइना और इंडिया के कंबाइंड पॉपुलेशन से भी ज़्यादा लोग जो हैं वो हेल्दी डाइट एक तरह से एक्सेस नहीं कर पाते हैं। तो आप समझ सकते हैं कि कितना बड़ा यहाँ पे पॉपुलेशन, मतलब कितने कितने ज़्यादा लोग हैं जो जिनको एक्सेसिबिलिटी भी नहीं मिल रहा है। आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट न्यूज़ जो है वो है कि Pacific a pivot for ties with Moscow, और यहाँ पे एक तरह का इंडिया का जो इंडिया के एम्बॉय हैं उन्होंने बहुत सारी चीज़ें बोली हैं और बोला है कि ऑयल और गैस इन्वेस्टमेंट जो है वियतनाम में वो एक इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसमें रशिया जो है वो के साथ इंडिया जो है वो अच्छे तरीके से कोऑपरेट कर सकता है। तो इसी चीज़ को यहाँ पे इन्होंने डिस्क्राइब करके बताया है और कहा है कि इंडिया और रशिया का इन्वेस्टमेंट जो है वियतनाम ऑयल और गैस सेक्टर में एक अच्छा खासा एरिया हो सकता है कोऑपरेशन के लिए। साथ के साथ इन्होंने ये भी बोला है कि स्टेबल इंडो पैसिफिक अगर देखिएगा तो बनाने का काम ऑब्वियसली इंडिया के ऊपर में भी है और साथ के साथ रशिया के ऊपर में भी है और उन दोनों कंट्रीज़ के लिए इंपॉर्टेंट भी है। अब ये क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि एक एनर्जी ब्रिज जो है वो बनाया जा रहा है आर्टिक्स आर्टिक से लेके व्लादिवोस्तोक तक और व्लादिवोस्तोक से फिर चाइना तक। तो ये एनर्जी ब्रिज आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा कि कौन से कौन से सिटीज़ से होते हुए जा रहा है। अब आगे यहाँ पे आप हम लोग देख सकते हैं कि यहाँ पे स्टैंड ऑफ के बारे में भी बताया जा रहा है जो चाइना और वियतनाम के साथ हो रहा है साउथ चाइना सी में। तो ऑब्वियसली यहाँ पे इंडिया का जो एक ऑयल ब्लॉक एक तरह से वो एक्सेस करने की कोशिश कर रहा है वियतनाम के एक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में, तो हो सकता है कि इसको भी यहाँ पे ओवरलैपिंग क्लेम दिखा रहा है, तो ये प्रॉब्लमेटिक सिनेरियो एक बना हुआ है। इसके बाद आप देख सकते हैं कि दोनों इंडिया और रशिया जो है वो Asian countries that that is association of South East Asian Nations जो हैं उनको एक तरह से सेंट्रल मानता है और बोलता है कि क्रिटिकल है बहुत ज़्यादा इंडो पैसिफिक कॉन्सेप्ट में। और यहाँ पे वही है कि इनका परसेप्शन यह बना हुआ है कि इंडो पैसिफिक जो है एरिया उसको एक तरह से डिफरेंट कॉन्सेप्ट की तरह ट्रीट करना पड़ेगा और जो भी डिफरेंसेज यहाँ एक तरह से बने हुए हैं वो काफ़ी ज़्यादा एग्जैजरेटेड हैं, तो उसको थोड़ा बहुत सॉर्ट आउट करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है जिससे पीस और स्टेबिलिटी जो है उस एरिया में आ पाए। तो ये हो गया, आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट जो न्यूज़ है ये थोड़ा इंपॉर्टेंट न्यूज़ आप कह सकते हो। तो यहाँ पे हुआ क्या है, तो इंडिजिनस वैक्सीन बना है न्यूमोनिया का और इसको नॉड मिल गया है, ठीक है। और यह जो डेवलपमेंट है वैक्सीन का यह किन्होंने किया है, तो सेरम इंस्टीट्यूट ने किया है। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में सेरम इंस्टीट्यूट कहाँ पे है ये आप मुझे बताओ, वैसे यहाँ लिखा हुआ है इसलिए नहीं बताओ, कोई कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि drug controller general of India D G C D C G I ने यहाँ पे अप्रूवल दे दिया है कि first fully indigenous developed conjugate vaccine है जो कि न्यूमोनिया के लिए है, ठीक है। और इसको डेवलपमेंट जो किया है इन्होंने Serum Institute of India Private Limited जो कि पुणे में है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सेरम इंस्टीट्यूट ने सबसे पहले डीसीजीआई से यहाँ पे इन्होंने अप्रूवल पाया था। अप्रूवल पाने के बाद इन्होंने फेज़ वन, फेज़ टू और फेज़ थ्री क्लिनिकल ट्रायल्स कराया और न्यूमोकॉकल पॉलीसैकेराइड कंजुगेट वैक्सीन जो कि इंडिया में है, और यह जो इन्होंने क्लिनिकल ट्रायल है यह गाम्बिया में किया और ऑब्वियसली हेल्थ मिनिस्ट्री के द्वारा इनको एक तरह से अप्रूवल भी था।
अब यह जो वैक्सीन है यह इसका आप देखिएगा तो इसका एडमिनिस्ट्रेशन जो है यह इंट्रामस्कुलरली किया जाता है, मतलब आपको मतलब जहाँ पे मसल्स होंगे वहाँ पे डाला जा सकता है और ऑब्वियसली फिर आपके एक तरह का ये एक्टिव इम्यूनाइजेशन देगा आपको निमोनिया के अगेंस्ट। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं। और इवन कोविड के केस में भी अगर आप देखिएगा तो बहुत सारे केसेस जो हैं वो निमोनिया के कारण ही डेथ्स हुए हैं, तो यहाँ पे वो भी हेल्प कर सकता है। तो अब आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये छोटा सा न्यूज़ है तो इसको देख लेते हैं। और ये छोटा सा न्यूज़ यहाँ पे बहुत कुछ लिखा है, पर हमारे लिए सिर्फ जो इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है उसी को देखेंगे। तो यूएस गवर्नमेंट ने रिसिंड कर लिया है जो रिस्ट्रिक्टिव रूल था ऑन इंटरनेशनल स्टूडेंट्स, तो ये एक अच्छी न्यूज़ है वहाँ के स्टूडेंट्स के लिए। और इसके बारे में डिटेल में हम लोगों ने ऑलरेडी बहुत सारा कुछ पढ़ाई कर लिया था, हम लोगों ने देख भी लिया था डिटेल में कि किस तरह से वहाँ के स्टूडेंट्स के ऊपर में इम्पैक्ट पड़ने वाला है, ठीक है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो मतलब अभी भी प्रेजेंट सिनेरियो में यह है कि अनक्लियर है कि जो नया वीज़ा है वो इशू किया जाएगा या नहीं किया जाएगा, जितने भी लोग एनरोल्ड हैं या नहीं, या फिर जो लोग एनरोल्ड नहीं हैं उनको दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूएस गवर्नमेंट ने रिसेंड कर लिया है पॉलिसी को, जो कि एफ वन और एम वन वीज़ा कैटेगरीज में आते हैं। तो स्टूडेंट्स को यहाँ पे क्या था कि कोर्सेज जिन्होंने ऑनलाइन लिया था उनको बोला गया था कि वो कंट्री से डिपार्ट करने के लिए, और अगर डिपार्ट नहीं करना चाहते तो कोई एक कोर्स में उनको एडमिशन लेना पड़ेगा, ठीक है, फिजिकली जाके। तो यही है कि एक तरह से ये जो डिसीजन लिया गया था वो बाद में क्या हुआ कि बहुत सारा यहाँ पे स्ट्रॉन्ग अपोजिशन फेस किया अकेडमिया के द्वारा, इंडस्ट्री के द्वारा, पॉलिटिक्स के द्वारा। तो ऑब्वियसली इन यह एक तरह का प्रेशर बनाया और इस कारण से ही जो यूएस गवर्नमेंट है इसलिए उन्होंने पीछे अपना हाथ खींच लिया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ है कि Trump ends H K special state status और यहाँ पे सैंक्शन को बैक करना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है। तो हम लोग ऑलरेडी जानते ही हैं कि हम लोगों ने देखा है कि हांगकांग में जो न्यू सिक्योरिटी लॉ लग गया है, इम्पोज कर दिया गया है बीजिंग के द्वारा, तो इस कारण से ही यह जो है स्टेप लिया गया। और यहाँ पे आप देख सकते हैं ऑब्वियसली यहाँ पे ट्रंप मतलब ऑब्वियसली अमेरिका ने तो खींच लिया है, यूके के साइड से भी यहाँ पे कुछ एक चीज़ें बोली जा रही हैं, तो हो सकता है उनके साइड से भी कुछ एक एक्शन हो। अब यहाँ वही है कि प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट जो मिलता था हांगकॉन्ग को ट्रेड से रिलेटेड, तो ये सारी चीज़ें अब हट जाएंगी और सैंक्शन लगने के चांसेस अब काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहे हैं। हम लोग जानते हैं कि चाइना ने वहाँ पर बहुत सारा क्लैम्प डाउन भी किया है एक तरह से, तो अब क्या होगा कि ये जो फाइनेंशियल हब है अब ये थोड़ा बहुत प्रॉब्लम्स को झेलेगा। अब यहाँ पे वही है कि हुआ क्या है कि जो ट्रंप है उन्होंने एग्जीक्यूटिव ऑर्डर इशू किया है और उन्होंने बोला है कि जो भी यहाँ पे मतलब पहले का जो भी सिचुएशन था उसको यहाँ पे ख़त्म करने की ज़रूरत है, क्योंकि बीजिंग ने क्या किया है, बीजिंग ने न्यू सिक्योरिटी लॉ वहाँ पे ज़बरदस्ती इम्पोज कर दिया है। और उनका ये भी कहना है, आप देख सकते हैं कि उनका फ्रीडम एक तरह से टेक अवे हो गया है, राइट्स वगैरह भी टेक अवे हो गया है। तो आगे आप देखते हैं तो आगे यहाँ पे आप इन्होंने यहाँ पे ये लिखा है कि बीजिंग जो है एक तरह से इंटरनेशनल वार्निंग को सबको ताक पर रखकर उन्होंने सिक्योरिटी लॉ को इम्पोज किया। और यहाँ पे वही है कि एक तरह का क्रिमिनलाइजेशन हो गया हुआ है और जो भी वहाँ के लोग हैं उनको सबवर्जन करने की कोशिश की जा रही है। तो वही है, अब यहाँ पे जो उनको 1997 में ऑटोनॉमी दिया गया था ब्रिटिश के द्वारा, और जब जब उनको ब्रिटिश ने एक तरह से टेरिटरी को वापस किया था, तो अब उस जो भी मतलब ये हुआ था, डील हुआ था, अब उससे वो बैकआउट कर रहे हैं और 50 साल के लिए दिया गया था। ये हम लोगों ने काफ़ी ऑलरेडी डिस्कस किया हुआ है डिटेल में। तो आगे बढ़ते हैं।
अब नेक्स्ट जो न्यूज़ है वो है कोविड रिलेटेड। तो यहाँ पे बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन के कारण हो सकता है कि सोलर एनर्जी की तरफ जो स्विच है वो एक्सेलरेट हो जाए। तो ये कैसे हो सकता है, तो अब आपको मैं आगे बताऊंगा। तो ये पावर बिल्स जो है वो हम लोग जानते हैं कि ऑलरेडी किक इन कर गया है, काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया हुआ है। तो इसी चीज़ के बारे में यहाँ पे कहा जा रहा है। अब आप जानते होंगे कि मैक्सिमम लोग जो हैं वो घर से काम करना पसंद करते हैं, तो इसके कारण इलेक्ट्रिसिटी बिल जो है वो शूट अप कर रहा है, क्योंकि एयर कंडीशनर चल रहा है, घर के कंप्यूटर इलेक्ट्रिसिटी पे चलते हैं, इसके अलावा बहुत सारा कुछ जो है वो घर का डिमांड जो है वो, वो भी चल रहा है। तो इस कारण से ऑब्वियसली आप समझ सकते हो कि जो इलेक्ट्रिसिटी का खपत अगर बढ़ेगा तो ऑब्वियसली कुछ सोर्सेज ढूंढा जाएगा जिससे जो न, जो पैसा खर्च हो रहा है बिल पे उसको कम किया जा सके। तो यहाँ पे वही है कि हो सकता है आने वाले समय में कि रूफ टॉप सिस्टम्स को के ऊपर में ज़्यादा मतलब ध्यान दिया जाए और उसका जो पेस है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाए। इसके अलावा वही है कि जो कॉमर्शियल और इंडस्ट्रियल सेगमेंट्स हैं हो सकता है कि उनको भी कट डाउन करना हो एक्सपेंडिचर, तो इसलिए भी हो सकता है कि वो सोलर एनर्जी को यूज़ करने का जो मतलब प्लान है वो बना सकते हैं। तो ये अच्छा खासा न्यूज़ है और ऑब्वियसली इससे हमें भी फ़ायदा होगा क्योंकि पॉपुले-, पॉल्यूशन जो है वो कंट्रोल हो पाएगा। आगे बढ़ते हैं और ये आखिरी न्यूज़ होगा हमारा। तो आखिरी न्यूज़ में आप देख सकते हैं इंडिजिनस बग के बारे में बताया जा रहा है कि indigenous bugs help tackle invasive pest. तो यहाँ पे आप इस पेस्ट के बारे में बताइए, यहाँ पे देख सकते हैं कि लेडी बर्ड बीटल जो है यह एक तरह से, अ, वुली वाइट फ्लाई के ऊपर में फीड करते हुए यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं। तो यहाँ पे एंटोमोलॉजिस्ट जो है उन्होंने रेज किया है कि यह एक तरह का अच्छी चीज़ है और यहाँ पे जो भी फ्रूट ग्रोअर्स हैं उनको जिन जिनको, अ, वुली वाइट फ्लाई से काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम होती थी तो उनसे वही है कि वो लेडी बर्ड बीटल जो है उनको खाकर ख़त्म कर देगा। अब यहाँ एक थोड़ा बहुत डिटेल देख सकते हैं कि दो type of lady bird beetle के बारे में बताया गया है, जिसमें से तीन यहाँ पे देख सकते हैं इंडिजिनस बग हैं जिनको फाउंड किया गया और एक तरह से बायोलॉजिकल वेपन की तरह इस्तेमाल किया जा सक जा गया। यहाँ पे कैरेबियन ओरिजिन एनिमी जो कि हम लोग जानते हैं वुली वाइट फ्लाई के अगेंस्ट किया जा सकता है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा और ये फ्रूट फार्मर्स के लिए काफ़ी अच्छा खासा न्यूज़ है। और यहाँ अगर आप देखिएगा तो Indian Council of Agricultural Research इनका कहना है कि पेस्ट के कारण जो है वो डैमेज होता है thirty to thirty five percent of crops में और ये एनुअली होता है। तो उस केस में ऑब्वियसली वाइट फ्लाई को एक तरह से हमें कर्टेल करने की, कंट्रोल करने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। और यह एक इन्वेसिव स्पीसीज है, याद रखिएगा, और पॉलीफैगस है। पॉलीफैगस का क्या मतलब होता है कि यह एक ऐसा क्रीचर है जो कि किसी भी चीज़ को, के फूड को खा सकता है, मतलब कुछ भी खा सकता है, ठीक है। तो इसलिए इनका इंपैक्ट जो है वो काफ़ी ज़्यादा हो जाता है। इवन लोकस्ट में भी अगर आप देखिएगा तो जो विकसित लोकस्ट होते हैं वो भी कुछ भी खा पाते हैं, तो इसलिए उनके, उनके कारण भी काफ़ी ज़्यादा परेशानी होती आई थी। अब यहाँ पे एंटोमोलॉजिस्ट ने यही चीज़ बोला है कि सम कुछ एक इंडिजिनस बग्स होते हैं जो कि वाइट फ्लाई पे फीड करते हैं और इनको पाया, पाया गया कहाँ पर, तो गुआवा ऑर्किड में जो कि कोयम्बटूर में है। तो ऑब्वियसली अब इन बग्स को कलेक्ट करके स्टडी किया जाएगा और ऑब्वियसली इस्तेमाल भी किया जाएगा। तो हमने सारे Articles को डिस्कस कर लिया इन डिटेल और मेरे ख्याल से आपको अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। और इसी Articles में से देखिएगा कि हो सकता है आने वाले समय में कुछ एक आपको एडिटोरियल कल या परसों के पेज में भी मिल जाए, क्योंकि ईयू वाला जो केस है वो तो चल ही रहा है, साथ के साथ ईरान वाले और उन सब पे भी एडिटोरियल आने अभी बाकी हैं, ठीक है। तो चलिए अब हम लोग इस वीडियो को रैप अप करते हैं। सॉरी बहुत ज़्यादा लेट हुआ है आज, पर ठीक है, फिर भी आप देख लिया कीजिएगा वीडियो, एक दो घंटे अगर इधर उधर होता है तो आप अपने उसमें शिफ्ट कर सकते हैं, क्योंकि रोज़ नहीं होता, कभी कभी ही होता है ऐसा। तो चलिए अब इस वीडियो को फिनिश करते हैं और नेक्स्ट वीडियो में अब आपसे मिलूंगा मैं। So thank you so much for watching.